छीक कहते हैं किसी कारणवस व्यक्ति की नाक से तीवर व्यक के साथ हवा के निकलने को इसमें अनेक लाब हैं जिन्हें आधुनिक चिकित्सा ने सिद्ध किया है छीकने के कुछ धार्मिक परावधान इवं शरई सिष्टाचार हैं उनमें से एक यह है कि अल्लह ताला छीकने को पसंद करता है नभी सल्लाला लिए वस्ञें ने फिर माया सर्वोच अल्ह चीकने को पसंद करता है सुन्द में चीक के बाद परशंशा करने का वचन बताया गया है जो की अलहम दुल्लाह कहना है और इसमें अल्लाह का अपने बंदे पर बहान अनुगरह की और इशारा ह कि उसने च्छीक के दुआरा अनु गरहीत करके उस सेहानी को दूर कर दिया फिर उसके लिए अलहम्दुलिल्ला कहने का विदान बनाया जिस पर उसे पुन्न दिया जाता है तत्पस्चात खेर अर्थात भलाई की दुआ करने को कहा अबू हुरेला रदियाल्लाह अनु से वर्नित है वो नभी स्लिल्लाह अलिही वसल्म से रिवायत करते है कि आपने फर्माया तुम में से कोई जब छीके तो अलहम्दुल्ला कहे तथा इसे सुनने वाला उसका भाई अतुआ दोस्त यरहमुक अल्ला कहे और जब कोई यरहमु कि आपने बर आत भलाईी की दुआ करे तुम में से कोई जब छीके तथा अलहम्दुल्ला कहे तो उसका अधिकार न जाता है कि जो भी मुसलियू सुने वो यरहमुक अल्ला कहे तथा पोच अल्लाह इसे तुम्हारे लिए जारी रखे ताकि तुम सुष्थ रहो। यदि कोई यरहमुक अल्लाह कहे तो छीकने वाले के लिए मुस्तहब है कि वह उसे यहदीकुम ल्लाहु वल्शलिहु बालकुम कहे। कि जो वयखती चीकने के पस्चाद अल्हम्दुल mermaid ना कहे तो इसके लिए यरहमुक अल्लाह नहीं कहा जाएगा। जो चीके तथा भूल वस अलहम्दुलिल्ला ना कहे तो वहां उपस्थित मुस्लिम के लिए मुस्ताब है कि उसे याद दिलाए कि वो अलहम्दुलिल्ला कहे तथा उसके उत्तर में फिर वो यरहमुकल्ला कहे جو ویکتی بار بار چھیگتا ہو तो त्सफीन बार यरहमुक आल्लाह कहने के भाद इसे नहीं कहा जाएगा बल्कि उससे कहा जाएगा आफाक आल्लाह इनका मजगूम नमाजी यदी जुमा के खुत्बा के दौरान चीके तो चुपके से अलहम्दुल्लाह कहे परन्तु यदी जोर से अलहम्दुलिल्ला कह दे तो अन्न नमाजियों के लिए जाइज नहीं है कि वह उसके उत्तर में यरहमुकल्ला कहे इमाम यदी खुत्बा देने के दौरान चीके इमाम जोर से अलहम्दुल्ला कहे और अल्हमदुलिल्ल्ह कहकर चुप हो जाए तो उसके उत्तर में यरहमुकलल्ह कहने में कोई हर्ज नहीं है किंतु ऐसा कहने के पश्चात इमाम यदी चुप ना हो बलकि खुत्बा जारी रखे तो फिर यरहमुकलल्ह नहीं कहा जाएगा यदि कोई गेर मुस्लिम छीकने के पश्चात अलहम्दलिल्ला कहे तो उसे सुनने वाला मुस्लिम उस से हदा का लाह अत्वा आफा का लाह कहेगा क्यूंकि यहूदी लोग नबी स्लिल्लाव लिस्लम के पास छीकने के पस्चात इस आशा में अलहम्दुलिल्ला कहा करते थे कि आप उन्हें या रहमुक अल्ला कहेंगे परंतु आप उन्हें कहते यहदीकुम ल्लाहु उसलिखु बालकुम। शोचाले में बैठा व्यक्ति यदि छीकने वाले को अलहम्दुलिल्ला कहते सुने तो उसके लिए उसका उत्तर देते हुए या रहमुक अल्ला कहना मकरूह अर्थात आपिरी हैं इसी परकार से शोचाले में बैठे हुए व्यक्ति के लिए छीकने के पस्चात जबान से अलह अहम्दुलिल्ला जोर से कहें और चीकते समय अपने मुख को ढाप ले ताकि उसके मुह अथवानाक से कोई ऐसी चीज ना निकले जो उसके पास बैठे हुए व्यक्ति के लिए कश्ट का कारण बरे ततावा अपनी गर्दन को दाएं या बाएं ना घुमाएं ताकि उसे हानी ना पहुचे